नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर बेहद स्वागत है। तो आज हम saaraakash का पार्ट थर्ड एंड फोर्थ को कवर करने वाले हैं। इस पार्ट से रिलेटेड आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट में बताएं, हम आपके सारे क्वेश्चंस का आंसर देने की कोशिश करेंगे। और इस पार्ट से, पार्ट थर्ड एंड फोर्थ से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस के आंसर हैं आपको नहीं आ रहे हैं तो आप वीडियो अच्छे से देखिए वापस से, या फिर आपको अगर इसके आंसर्स चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से वेबसाइट पे जाके सारे आंसर्स को देख सकते हैं, साथ में डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
हेलो फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं पार्ट थर्ड। वन में लगी भयंकर आग की तरह समाचार सारे घर में फैल गया कि समर प्रभा से नहीं बोला। वह अपने कमरे में बैठा बैठा जाने क्या क्या सोचता रहा और उदासी थी कि अंधेरे के साथ बढ़ती चली आ रही थी। सुबह से कई लोग पूछ चुके थे, शायद प्रभा से भी पूछा हो, लेकिन दोनों यानी समर और प्रभा ने ऐसी अनिच्छा दिखाई कि फिर किसी के भी पूछने की हिम्मत न हुई। अपनी तथाकथित पत्नी से नाराज़ ज़रूर था समर, लेकिन यह भी जानना चाहता था कि उसने उसके खिलाफ क्या-क्या कहा है। अभी तक उसके सुनने में कुछ नहीं आया था। अगर वह सबसे कुछ न कुछ कहती फिरती तब भी शायद क्या नया नहीं लगता। मतलब अगर प्रभा सबसे कुछ कहती फिरती, समर की बुराई करती रहती तो भी समर को कुछ नया नहीं लगता। तो यहाँ तक आपको समझ में आ रहा होगा कि घर में कैसा तनाव का माहौल चल रहा है। तो चलिए अब आगे का पैराग्राफ पढ़ते हैं। बाबूजी ने अत्यंत गूढ़ रहस्य में जानने की मुद्रा में कहा, गूढ़ रहस्य मतलब गहरा, गहरे रहस्य में जानने की मुद्रा में कहा, कुछ खास बात हुई क्या? वह चुप रहा। वह मतलब समर चुप रहा। फिर उन्होंने पूछा, लड़ाई वड़ाई तो नहीं हो गई? वह चुपचाप निकल गया। वह पिताजी से डरता है, बचपन की मार वह भूला नहीं है। उस समय तो उसका साहस डगमगा गया जब मुन्नी, मुन्नी मतलब समर की बहन, ने कहा कि बाबूजी ने बुलाया है। वह उनके पास गया। वह फर्शी पीते हुए धुआं निकाल रहे थे, मतलब बाबूजी जो थे फर्शी पीते हुए धुआं निकाल रहे थे। आसपास की खाली कुर्सी को देखकर लगा कि कुछ लोग उठकर गए हैं। बैठने के संकेत को देखकर वह एक तरफ बैठ गया। बाबूजी बोले, क्या बात है, बहू तुझे पसंद नहीं आई क्या? समर सुनता रहा। साफ बता ना, इसमें झिझक की क्या बात है? सुनते हैं तू उससे बोला भी नहीं। समर चुपचाप बैठकर सुन रहा था यह सब। वे बोलते हैं, यानी कि बाबूजी बोलते हैं, यह भी तो सोचो कि वह बेचारी पराई लड़की किसी के बूते पे आई है। मतलब बाबूजी समर को बैठा कर समझा रहे हैं कि वह लड़की भी तो किसी के भरोसे आई है। फिर बाबूजी उसे समझाते हैं कि मान की शादी करने की तुम्हारी इच्छा नहीं थी, लेकिन बेटा यह लोक व्यवहार है। उसके फूट फूट कर रोने वाली बात बीच में ही रह गई।
अपने पढ़ने की कोठरी के दरवाजे के बाहर बैठकर वो निरुद्देश्य न जाने क्या क्या सोचता रहा। वह सोचने लगा कि आखिर यह बात बाबूजी को किसने बताई होगी। उसी ने कहा होगा, अम्मा से ना कहा हो पर मुन्नी या भाभी से तो ज़रूर कहा होगा। मतलब कि अपने स्टडी रूम के बाहर समर बैठ के दरवाजे पे ये सोच रहा है कि ये सब बात आखिर बाबूजी से किसने कही होगी। प्रभा ने ही कही होगी, अम्मा से ना कहा हो पर मुन्नी या भाभी से तो ज़रूर कही है। तभी जाने किधर से भाभी ने आकर कहा, लाला जी क्या सोच रहे हो, ऐसे डूबे हुए हो? तुम्हारी तो शादी ना हुई, लगता है कि दुनिया भर की चिंताओं का बोझ तुम्हारे ऊपर ही आ गया है। समर चौंक गया, जैसे कि कोई चोरी करते हुए पकड़ा गया हो। उसने इनकार करते हुए कहा कि कुछ नहीं। भाभी के यह प्रश्न पूछने पर कि बनी नहीं क्या, उसने जवाब दिया कि बन भी नहीं सकती। भाभी ने कहा कि प्रभा को अपनी खूबसूरती और पढ़ाई का गुमान तो है। भाभी उसके बारे में उल्टी सीधी बातें करती रहीं और फिर समर को खाना खाने के लिए बुलाया। सुबह से ही घर का वातावरण उबाने वाला लग रहा था। मतलब सुबह से ही घर का वातावरण थोड़ा ख़राब था। रात को फिर मुन्नी और भाभी, बाबूजी, अम्मा और सबने मिलकर उसे समझाया। प्रभा उसके पास दूध लेकर आई। वह सोच रहा था कि वह शायद उससे माफ़ी मांगे और दूध पीने के लिए कहेगी। उसने कुछ न कहा। यह देखकर वह गुस्से से बाहर निकल आया। उस रात उसने दो निर्णय लिए। एक तो यह कि अब चाहे वह अपनी ओर से बोले या ना बोले, वह नहीं बोलेगा। दूसरा, खूब ध्यान से पढ़ेगा। मतलब कि आ, समर उस रात दो डिसीजंस लेता है। एक तो वह बोलेगा नहीं समर प्रभा से, और दूसरा कि वो ध्यान से मन लगा के पढ़ाई करेगा। सुबह प्रभा ने पहली बार खाना बनाया। उसके हाथ की रसोई से समर को ही खाना था। जब वह रसोई में आया तो मुन्नी, अम्मा, भाभी और अमर यानी कि छोटा भाई वगैरह बैठे थे। यानी कि ये सब लोग ऐसे ही फ्री बैठे हुए थे। समर रसोई में उसके गोरे हाथ को देखा जिनमें वह अंगूठी, सोने की चूड़ी और हाथ की घड़ी पहनी थी। समर ने रोटी का टुकड़ा दाल में डुबोकर खाया और खाते ही उसे उगल दिया बाहर और कह कह गया कि दाल में बहुत नमक था। घर में बवाल मचा दिया। दूसरे दिन ही प्रभा का भाई आए और उसे मायके लेके चले गए। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पे पार्ट थर्ड ख़त्म होता है। इससे रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके स्क्रीन पे दिख रहे हैं। अगर आप लोगों को इसके आंसर्स ढूंढने हैं तो आप लोग वीडियो को एक बार वापस रिवाइंड करें, अच्छे से सुनें। इसके बाद भी अगर आप लोगों को इसके आंसर्स नहीं मिल रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन में आंसर्स के लिंक दिए हुए हैं, वहाँ पे जाइए, आपको आंसर्स मिल जाएंगे।
तो फ्रेंड्स, चलिए पार्ट फोर्थ शुरू करते हैं। समर को अमर ने नीचे बुलाया। दो स्वयं सेवक खड़े थे। उन्होंने कहा कि शाखा नहीं आते हो। उसने कोई बहाना बना दिया। लगता था अम्मा भी प्रभा से खुश नहीं थी। तभी तो उन, उसने कहा, हमारे लड़कों को लड़कियों की कमी है क्या? हम तो समर की दूसरी शादी कर देंगे। समर ने अम्मा को डांटते हुए कहा कि एक शादी ने ही निहाल कर दिया है, अब तो पढ़ लेने दो। समर अपनी अम्मा से डांटते हुए कहता है कि एक शादी ने ही तो परेशान करके रख दिया, अब तो उसे पढ़ाई कर लेने दे। विवाह के दिनों का सारा दिखावा समाप्त हो चुका था और लेन देन वालों से रोज महाभारत होता था, यानी लड़ाई होता था। बाबूजी अम्मा और भाई साहब से कहते थे, अब आगे कैसा होगा इस पर भी सोचो। हकीकत यह थी कि बाबूजी को पच्चीस रुपये पेंशन मिलती थी और भाई साहब को निन्यानवे रुपये सिर्फ। शादी में साइकिल मिली थी, उसे ही घसीट रहे थे। अम्मा बैठी बैठी माला जपती हुई बुदबुदाया करती थी। दो तीन बच्चे पढ़ते हैं, अमर मैट्रिक देगा। छोटा भाई यानी कि कुंवर अभी छठे में है और समर को इंटर करना है। घर में मुन्नी सबसे अभागिन है। सोलह सत्रह की उम्र में उसकी शादी कर दी थी। ससुराल से मुन्नी के करुणापूर्ण खत, करुणापूर्ण यानी दुख भरे खत आते थे। यहाँ आती तो बिलक बिलक कर रोती। पति और सास मिलकर उस पर अत्याचार करते थे। पति का भी चाल चलन ठीक नहीं था। उसने किसी औरत को लाकर घर में रख लिया था। समर को उसके पति पर गुस्सा आता था। वह सब कुछ सहती रही, लेकिन अब नहीं सहा गया तो हमारे पास आ गई। हमारे पास यानी कि अपने मायके आ गई। तो फ्रेंड्स, आप लोगों को कैसा लगा हमारा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इससे रिलेटेड आपको अगर कोई क्वेश्चंस है, क्वेरीज है तो वो भी पूछें, हम आपका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.